हाय नमस्ते। Let's make sabudana kheer sabudana payasam और सैगो पुडिंग। आधा कटोरी साबूदाना पानी में डालकर रात भर भिगो लेंगे।
एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच घी, चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पर मैंने लिया है काजू, बादाम, किशमिश और अंजीर। आप जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल है यूज़ कर सकते हैं। बिना ड्राई फ्रूट के भी खीर अच्छी बनती है। अब डालेंगे साबूदाना और इसे अच्छे से घी में पका लेंगे। साबूदाना थोड़ा सा पकाएंगे दो से तीन मिनट। अब डालेंगे इलायची पाउडर या कार्डमम पाउडर, केसर के स्ट्रैंड्स डालेंगे। आप भिगोया हुआ केसर भी डाल सकते हैं। अब लेंगे नटमेग या जायफल, इसे ग्रेट करके डालेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें डालना है इसमें चीनी। आधी कटोरी साबूदाना के लिए हम लेंगे एक कटोरी भर के चीनी। इसे हमें कैरमलाइज करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा मिक्स कर लेना है।
अब डालेंगे 700 ml जितना दूध और 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हमारी खीर अच्छे से पका लेंगे। खीर अच्छे से पक जाए तो एक बाउल जितनी खीर निकाल लेंगे। इसे डालेंगे मिक्सर में और इसका हमें फ़ाइन पेस्ट कर लेना है। अब ये पेस्ट हम फिर से खीर में डालेंगे। इससे हमारी खीर रिच और क्रीमी बनेगी। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है, लम्स बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। हमारी खीर बनकर रेडी है। अब हम इसमें फिर से आधा लीटर दूध डालेंगे, क्योंकि खीर जब ठंडी हो जाएगी तो साबूदाना का नेचर होता है, उसकी वड़ी या बर्फ़ी जैसी या पुडिंग जैसा जम जाता है, इसलिए ज़्यादा दूध डालेंगे तो कुछ समय बाद फ्रिज में डालने के बाद भी खीर का टेक्सचर मेंटेन रहेगा। बस एक उबाल लाने के बाद हमारी खीर बनकर रेडी है। फ्राइड ड्राई फ्रूट्स डाल के गार्निश करेंगे और हमारी साबूदाना की खीर आप चिल्ड या गरम जैसे आपको पसंद है सर्व कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। If you like the video do subscribe to my channel. Thanks for watching. Bye bye.